नमस्कार दोस्तों मेरे चेलन में आप सबका स्वागत है आज के इस वीडियो पर हम बात करेंगे रिसी केस कंड प्रयाग रेलवे लाइन के बारे में किस तरीके से ये रिसी केस आपका कंड प्रयाग का काम बड़े जोड़ सोर से चल रहा है सबसे पहले हमें समझना पड़ेगा जब आप उत्रा खंड जाते हैं तो सबसे पहले धेरादुन हो गया, रिसी केस हो गया, हरिदार हो गया यहाँ पर लोग उतरते हैं ट्रेन से आप यात्रा यहाँ पर कर सकते हैं यहाँ तक उसके बाद सारा आपका हिमाले के माउंटेन सुरू हो जाता है लेकिन इसमें काम चल रहा है आपका railway track का railway track की importance क्यों है बहुत जादा उसका reason यह है कि railway track आप बारों महीने उप्योग कर सकते हो इस तरीके से alignment fix किया जाता है कि दूरी कम से कम हो लोग जल्दी बहुशते है तो यह एक बहुत बड़ी वज़ा है कि railway track जहां अगर होता है तो वहाँ पर development और साथ ही लोगों के लिए transport facility सबसे अच्छी होती है और accident भी कम से कम होता है क्योंकि आप road transport का use ना करके train का use करते है चलिए आज के इस वीडियो पर हम बात करेंगे रिसी केस, कन प्रयाग, रिल ट्रैक के बारे में अभी इस से रिल ट्रैक एक latest news निकल के सामने आई सबसे पहले हम लोग देखने कि इस route में कौन-कौन से station आ रहे है इसमें आ रहे है आपका रिसी केस सिवपुरी, ब्यासी, देप्रयाग, स्रीनगर, धार देवी, रुद्रप्याग, गौचर और कर्णप्रयाग टोटल जो आपकी इसकी डिस्टेंस से 125 किलोमेटर है दोस्ते एक बात जानकरी के लिए आपका बता दूँ कि 125 किलोमेटर में लेटेस्ट निउस यह है कि L&D कमपनी ने आपका 1200 मीटर N.A.T.M. मेथड एक टरनल का मेथड का एक प्रकार होता है उस मेथड से स्विपुरी से 82 के बीच में 26 दिन में आपका 1012 मीटर की टरनल को कम्प्लीट किया है जो कि अपने आप में एक बड़ा अच्यूमेंट है और ये कयास लगा जा रहे है जो कि सच भी है कि 2024 पच्चिस तक ये रेलवे ट्रैक सुरू हो जाएगा जिससे बदरीनात के दानात पहुचना काफी आसान हो जाएगा और जिस तरीके से जो रस पढ़ता है रोड में वो नहीं पढ़ेगा रेलवे ट्रैक बनाने के लिए सबसे खास बात यह होती है कि आपको रोड की तरह 4 लेने या 2 लेने या 3 लेन की तरह चौड़ी नहीं करना पड़ता प्रॉपरली एक ट्रैक जिसकी जो विट्स होती है वो 1.6 मीटर होती है और थोड़ा सा आप इम्बेक्टमेंट के लिए लेते हैं उतना ही एरिया लगता है अगर टेक्नलोजी अच्छी है पैसा अच्छा है फंड अच्छा है तो एक रेलवे ट्रैक सबसे अच्छा साधान होता है आपका किसी भी जगाओं को जोडने के लिए आसा करता हूं दोस्तों ये जानकारी आपको काफी अच्छी लगी होगी इस तरह की वीडियो के लिए चैनल को सब्स्राइब करना मत भूले तो चलिए मिलते हैं अगल इंट्रेस्टिंग वीडियो में